हेलो एवरीवन तो दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी masala vada बनाने की रेसिपी लेकर आए हैं इसके red chutney के साथ। ये मसाला वड़े ज़्यादा टेस्टी कैसे बनेंगे, इसका हमने एक सीक्रेट मसाला भी शेयर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने भीगी हुई दाल ली है, जिसमें आधा कप मूंग दाल, आधा कप चना दाल और थोड़ी सी हमने उड़द की दाल डाली है। हमने तीन तरह की दाल ली है, लेकिन आप सिर्फ मूंग दाल से भी ये masala vada बना सकते हैं। दोस्तों इसे अच्छे से हमें पाँच से छः घंटे के लिए भिगोना है और इसके बाद इसका पूरा पानी फेंक कर इसे हमें पीसना है। लेकिन इसके पहले हम थोड़ी दाल अलग कर लेंगे, क्योंकि हम इसे बाद में ऐसे ही ऐड करेंगे बिना पीसे। इससे वड़े में क्रंच बहुत अच्छा आता है। ये जो दाल फ्राई होती है ना, इसका बहुत ही शानदार स्वाद आता है। अब इसे हमें दो बैच में पीसना है। तो यहाँ पर हम थोड़ी थोड़ी दाल डालकर इसमें और बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे, जिससे इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। तो मैंने पाँच से छः कलियाँ लहसुन की डाली है, एक बड़ा टुकड़ा अदरक का है जिसके छोटे टुकड़े किए हैं, और छः से सात हमने हरी मिर्च डाली है। और अब हमें इसे पीस लेना है। अगर आपको पानी की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लीजिए। तो यहाँ पर मैंने दोनों बैच में ये दाल पीस ली है और अब हम इसके लिए एक सीक्रेट मसाला बनाएंगे जिससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन टेबल स्पून खड़ा धनिया, जिसे हम साबुत धनिया भी कहते हैं। साथ ही डालेंगे वन टीस्पून सौंफ। सौंफ ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। आठ से दस हमें काली मिर्च डालनी है। वन टीस्पून डालेंगे ज़ीरा और मैंने तीन सूखी लाल मिर्च ली है, इसे मैंने तोड़कर डाला है और इसके बाद हमें इसे भून लेना है। दोस्तों भूनने से इसका जो फ्लेवर है वो बढ़ जाता है और इसे जो मसाले वड़े में फ्लेवर है ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसे हमें कलर चेंज होने तक मीडियम फ्लेम पर भुनना है। ध्यान रहे मसाले जलने नहीं चाहिए। और इसके बाद ठंडा करके इसे हमें ग्राइंडर जार में डालना है और इसका दरदरा पाउडर बनाना है। ध्यान रहे आपको फाइन पाउडर नहीं बनाना है दोस्तों, बस इस तरीके से इसका कोसली पाउडर बनाना है और इसे पिसी हुई दाल में मिक्स करना है। अब दोस्तों हमें इसमें डालना है हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे और जो हमने दाल बचा कर रखी थी ना, वो भी इसमें ऐड कर देना है। अब इसे हमें अच्छे से फेंटना है। अगर आप दाल को अच्छे से फेंटते हैं तो दाल में बहुत अच्छी एरिएशन आती है, जिससे दाल फ्राई होने के बाद ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो इसे आपको पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फेंटना है, इसे बीट करना है और इसके बाद ही आपको बाकी की चीज़ें डालनी हैं।
तो दोस्तों, अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा डालिए, बहुत अच्छा फ्रेश फ्लेवर आता है। और मैंने दो बड़ी प्याज डाली है, जिसे मैंने जूलियन, सॉरी, मैंने लच्छा करके प्याज डाला है, मतलब स्लाइस कट करके डाला है। स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हमने सोडा डाला है और आधे कप से थोड़ी कम हमने सूजी डाली है। जी हाँ दोस्तों, सूजी डालने से ये जो वड़े हैं बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको सूजी नहीं डालनी है तो इसके बिना भी ये बन जाएगा और इसे अच्छे से मिलाना है। लेकिन एक बार आप सूजी डालकर ये masala vada ज़रूर बनाकर देखिए। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब इसके लिए हमें बनाना है चटनी। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं, जिसके ऊपर मैंने थोड़ा सा कट का निशान लगाया है और इसे अच्छे से भून लेना है। जैसे इसका कलर चेंज होगा, जैसे ये अच्छे से भून जाएंगे ना, तो चटनी में फ्लेवर बहुत ही जायकेदार आता है। अब दोस्तों इसे छील लेना है। कट लगाने से इसके छिलके आसानी से निकल जाते हैं और इसे अच्छे से साफ़ करके हमने ग्राइंडर जार में डाल दिया है। साथ ही हमें डालना है लहसुन की कलियाँ। तो मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डाली है। तीन से चार सूखी लाल मिर्च डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक, दो टेबल स्पून मैंने नारियल डाला है और वन टीस्पून डालेंगे हम साबुत धनिया और पानी डालकर हमें इसे पीस लेना है और इसकी चटनी रेडी करनी है। लेकिन दोस्तों, अब हमें इसके ऊपर तड़का भी लगाना है। तो मैंने यहाँ पर राई, ज़ीरा, सूखी लाल मिर्च, करी पत्ता और थोड़ा सा मैंने उड़द दाल डालकर इसका तड़का बनाकर डाला है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। लेकिन अगर आपको तड़का नहीं डालना है तब भी ये चटनी अच्छी लगती है। चलिए, चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हमें वड़ों को फ्राई करना है। तो दोस्तों चलिए अब इसे शेप दे देते हैं। तो आपको हाथों को अच्छे से गीला कर लेना है, ज़्यादा पानी हाथों पे मत रखिए। और इसे देखिए इस तरीके से आपको शेप देना है। टिक्की का शेप देंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही अच्छे और कुरकुरे लगते हैं। तो मैं हमेशा टिक्की का शेप देकर ही वड़े बनाती हूँ। और बस इस तरीके से शेप देकर आपको तेल में से ड्रॉप करना है, इसे फ्राई करना है। तो दोस्तों अब हमें इसे पर अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। और जैसे इस पर कलर आने लगे तो आपको जो गैस की फ्लेम है ना थोड़ी सी मीडियम कर लेना है, ताकि ये अच्छे से फ्राई होते रहें और इसके अंदर जो दाल हमने डाली है ना वो भी पक जाएगी और बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरी हो जाएगी। दोस्तों आपने दाल मोठ तो खाई होगी, कितनी ज़्यादा कुरकुरी लगती है जब वो फ्राई होती है तो बिल्कुल वैसा ही क्रंच आता है। साबुत जो हमने दाल, जो भीगी हुई दाल डाली है ना वड़े में, उससे बहुत ही क्रिस्पी भी बनते हैं और उसका जो क्रंच है ना वड़ों में बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए, जैसे ये सुनहरे रंग की हो जाए ना, हमें इसे निकाल लेना है और इसी तरीके से बाकी के वड़े फ्राई करना है।
तो दोस्तों, ये रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा इस red chutney के साथ और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत बहुत पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। दोस्तों, अब ये जो वड़े हैं तैयार हो चुके हैं, चलिए इसे हम तोड़ कर दिखाते हैं। ऊपर से तो ये बहुत क्रिस्पी होते हैं दोस्तों, अंदर से ये उतने ही सॉफ्ट और इतनी ही मज़ेदार होते हैं। तो है ना बहुत ही शानदार रेसिपी। और हाँ दोस्तों, इसके साथ ये चटनी बनाना ना भूलिएगा, इसके साथ इसका स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।